Hello dear teachers, welcome to the lesson plan series. बात करते हैं Class 2 Hindi का लेसन थाथू और मैं। पाठ का सार में लिखेंगे, कहानी के माध्यम से एक छोटी बच्ची का उसके दादाजी से जुड़ाव और प्रेम दर्शाया गया है। बच्ची कैसे अपना समय अपने दादाजी के साथ बिताती है, इसका पूरा चित्रण कहानी के माध्यम से पता चलता है। कुशलताओं में लिखेंगे सुनना, बोलना, लिखना, पढ़ना, वर्तनी और सुलेख लेखन। वर्तनी और सुलेख लेखन लिखना में ही आते हैं, तो आप इनको अलग से भी लिख सकते हैं और सिर्फ लिखना तक भी छोड़ सकते हैं। अब है टीचिंग लर्निंग आउटकम्स। कहानी को सुनकर उसका अर्थ ग्रहण करना, कहानी में घटित घटनाओं को सही क्रम में लगाना और लिखना, अपने दादा दादी के बारे में बात करना, अपनी मातृभाषा में दादाजी के लिए प्रयोग होने वाले शब्द साझा करना, चंद्र बिंदु वाले शब्दों को पहचान पाना, कुछ आधारभूत विराम चिन्हों की जानकारी, शब्दों को सही क्रम में लगाकर वाक्य बनाना, अपने दादा दादी की ज़रूरतों को पहचान कर उनका ख्याल रखना। एक्टिविटीज़ क्या प्लान की जा सकती हैं? अध्यापक द्वारा कहानी को उचित हाव भाव, अनुतान और शुद्ध उच्चारण सहित पढ़ना, बच्चों द्वारा कहानी सस्वर वाचन करना, संवाद वाचन गतिविधि और संवाद लेखन के लिए उदाहरण चिन्ह सीखना, पाठ में आए चंद्र बिंदु वाले शब्द पहचान कर लिख पाना, अपने दादा दादी के बारे में कुछ पंक्तियाँ लिखना, शब्दों को सही क्रम में लगाकर शुद्ध वाक्य बनाना सीखना, कहानी को अपने शब्दों में व्यक्त करना और अपने दादा दादी के साथ बिताए पलों को साझा करना। आकलन कैसे किया जा सकता है? व्यक्तिगत अवलोकन से, प्रश्न पूछकर, कार्यपत्रक द्वारा, श्रुतलेखन द्वारा, सुलेख लेखन द्वारा या फिर आत्म अभिव्यक्ति के द्वारा। समूह आकलन कर सकते हैं हम कहानी नाटक अभिव्यक्ति से, समूह लेखन से और समूह पठन से। तो ये था हमारा lessonplan थाथू और मैं चैप्टर के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट lessonplan में। Till then keep learning.